नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और मुंबई स्टूडियो से कविता थपलियाल भी मौजूद हैं और आप देख रहे हैं your stocks, जिसमें कि अगले एक घंटे हम करेंगे आपके सवालों को। और अगर आपको भी हमारे साथ जुड़ना है तो सवाल पूछने का तरीका बेहद ही आसान है। आप हमें फ़ोन कीजिए, अपने सवाल व्हाट्सएप कर सकते हैं। फ़ोन लाइन नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर फ्लैश होती रहेगी। साथ ही सोशल मीडिया के जरिए भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक के जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं वो आपकी स्क्रीन पर फ्लैश होते रहेंगे और साथ ही साथ आप यूट्यूब पर हमें लाइव भी देख रहे होंगे तो वहां पर भी आप अपने सवाल हमसे पूछिए। चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। कुछ ही देर में हम अपने साथ मेहमानों को भी जोड़ेंगे, लेकिन एक बार नजर डाल लेते हैं बाजार पर। और सीमित दायरे में कारोबार करने के बाद बाजार में एक हल्की तेजी भी लौटी है। Nifty की बात करें तो अभी भी करीब 90 अंक ऊपर कारोबार कर रहा है Nifty 24,950 के पास। और bank nifty की बात करें तो वहां पर भी आ, सपाट कारोबार देखने को मिल रहा है। तो बीच में एक डिप आया था, लेकिन उसके बाद निचले स्तरों से हम देख रहे हैं कि अच्छी रिकवरी आई। आ, एक दायरे में ही आज कारोबार होता दिखाई दे रहा है मार्केट्स में। ब्रॉडर मार्केट में बात करेंगे तो वहां पर भी मोमेंटम काफी अच्छा दिखाई दे रहा है। मार्केट ब्रेड्थ मजबूत है, ज्यादातर stocks आज हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं। Nifty के चढ़ने वाले शेयरों पर नजर डालें तो एशियन पेंट्स आज भी ऊपर है करीब तीन परसेंट और कच्चे तेल में जो वीकनेस देखने को मिली है उसका फायदा पेंट कंपनियों को मिलता है, जिस कारण से हम देख रहे हैं कि एशियन पेंट्स में बढ़त जारी है। एनटीपीसी करीब दो परसेंट ऊपर, जेएसडब्ल्यू स्टील, हिंडाल्को, भारती एयरटेल जैसे stocks भी मजबूती के साथ कारोबार कर रहे हैं। तो मेटल stocks में भी हम देख रहे हैं कि काफी अच्छी बाइंग आज नजर आ रही है। टाटा कंज्यूमर के नतीजे अनुमान के मुताबिक ही थे, लेकिन स्टॉक हल्के लाल निशान में कारोबार कमजोरी के साथ कारोबार कर रहा है। करीब दो परसेंट नीचे टाटा कंज्यूमर का स्टॉक है। डिवीज लैब नीचे है, पावर ग्रिड, इंडसइंड बैंक और एक्सिस बैंक में भी वीकनेस हल्की देखने को मिल रही है। तो ये कुछ बैंकिंग स्टॉक है, प्राइवेट बैंकिंग stocks और रिलायंस भी देखिए, रिलायंस भी करीब आधा परसेंट ऊपर है, जो कि बाजार को ज़्यादा चलने नहीं दे रहा है। तो एक रेंज बाउंड सेशन आज हम देख रहे हैं, दिखाई दे रहा है मार्केट में। आगे बढ़ते हैं और अब मेहमानों को शामिल करेंगे अपने साथ आपके सवालों का जवाब देने के लिए। हमारे साथ जेएम फाइनेंशियल से अक्षय भागवत जुड़े हैं और कुछ ही देर में हमारे साथ जियोजीत फाइनेंशियल से गौरांग शाह भी मौजूद होंगे। अक्षय, पहले आपके पास आएंगे, क्या नजरिया बन रहा है आपका इस वक्त बाजार में, मौजूदा स्तर पर क्या कोई ट्रेड लेना चाहिए?
जी, गुड मॉर्निंग पूजा। तो बाजार का जो प्राइस स्ट्रक्चर है स्ट्रांग है अभी भी, uh, बस फेड का जो पॉलिसी है आज शाम को, उसके चलते आप गए दो तीन दिन में देखे प्राइस एक्शन एक रेंज में सीमित है। जो एफ I I की पोजीशनिंग है वो भी काफी लाइट है और ओवरऑल बाजार का आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शन सेगमेंट में देखें तो थोड़ी सी पोजीशनिंग लाइट होते हुए दिख रही है। बाकी ओवरऑल टेक्निकल स्ट्रक्चर में कोई भी अभी भी खराबी नहीं है। पच्चीस हजार का जो एक रेजिस्टेंस एरिया है वो शायद कल ब्रेक हो जाए वीकली एक्सपायरी के दिन। ओवरऑल सेटअप पॉजिटिव है, आपको मोमेंटम पिकअप मिलेगा पच्चीस हजार पार करते करते, जहां जिसके बाद पच्चीस हजार दो सौ और पच्चीस हजार तीन सौ ये दो टारगेट खुल जाते हैं। तो बाय पोजीशंस इंटैक्ट रखे, बाय करना है तो भी आप ब्रेकआउट की तैयारी से बाय करें। स्टॉप लॉस आपका बनेगा चौबीस हजार सात सौ पचास के नीचे और पच्चीस हजार दो सौ और पच्चीस हजार तीन सौ ये दो आपके टारगेट एरिया बने।
चलिए, तो ये बाजार पर राय अक्षय की तरफ से, लेकिन दर्शकों के सवालों का सिलसिला हम शुरू कर रहे हैं, उससे पहले एक मैनेजमेंट से बातचीत कर लेते हैं। कैलेंडर ईयर 2024 के दूसरे तिमाही में कैस्ट्रॉल के नतीजे अनुमान के मुताबिक रहे हैं। आय में पाँच परसेंट की बढ़त दर्ज हुई है। मुनाफे की बात करें तीन परसेंट की बढ़त यहाँ पर रही है। हालाँकि मार्जिन लगभग सपाट रहा है और इस बार नतीजों में और साथ ही अगर हम ग्रोथ आउटलुक की बात करें तो क्या-क्या प्लानिंग में है मैनेजमेंट की तरफ से, आइए बातचीत करते हैं। कंपनी के एमडी संदीप सांगवान हमारे साथ जुड़ गए हैं। स्वागत है आपका हमारी इस बेहद खास पेशकश में। और चलिए यहाँ पे पहला सवाल जो है वो वॉल्यूम नंबर्स पर बात करना चाहेंगे, क्योंकि Q2 की अगर हम बात करें तो किस तरह से आप इस नंबर्स को, इनिशियल नंबर्स को हमें समझाएंगे ताकि एक ट्रेंड जो कि हम आने वाली तिमाहियों में देख सकें और पिछली तिमाही के भी यानी Q3 की भी जो अगर हम ट्रेंड देखें वॉल्यूम्स के लिहाज से, सो उसके इनिशियल नंबर्स से कुछ बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या कहेंगे वॉल्यूम ट्रेंड्स के ऊपर?
तो सबसे पहले तो नमस्कार अपने सभी दर्शकों के लिए और बहुत-बहुत धन्यवाद आपको बुलाने के लिए। तो जो इस क्वार्टर के नतीजे रहे हैं, हम उससे काफी संतुष्ट हैं और खुश हैं, क्योंकि जो टॉप लाइन रेवेन्यू ग्रोथ है वो पाँच परसेंट है और पीबीटी तीन परसेंट है। बट वो आया है इंक्रीज्ड मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट्स के हिसाब से बॉटम लाइन पे, क्योंकि हमने अपना जो मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट है उसमें करीबन बाईस परसेंट बढ़ोतरी की इस क्वार्टर में। शाहरुख खान का कैस्ट्रॉल एज के साथ कैंपेन लॉन्च किया, जो कि एक प्रीमियम प्रोडक्ट है कार्स पोर्टफोलियो पर। हमने आईपीएल के दौरान कैस्ट्रॉल एक्टिव, जो हमारी टू व्हीलर की ब्रांड है, उसको एडवर्टाइज किया और स्पोर्ट्स से काफी जुड़े रहे, मुंबई इंडियन की के साथ परफॉर्मेंस पार्टनर बने। तो ये मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट्स कैस्ट्रॉल का एक बहुत स्ट्रॉन्ग पिलर रहा है और इनोवे प्रोडक्ट इनोवेशन हम लाते रहेंगे। तो उसके मद्देनजर देखते हुए जो वॉल्यूम ग्रोथ प्रोफाइल मिला है पाँच छह प्रतिशत का और टॉप लाइन ग्रोथ पर जो हम एबिटा मार्जिन है वो अभी भी तेईस परसेंट पे रख रहे हैं, जो हमने कहा है कि बाईस से पच्चीस प्रतिशत तक रखेंगे। तो इस हिसाब से एक काफी बैलेंस्ड परफॉर्मेंस है और आगे भी हमारा यही विचार है कि हम एक top line driven growth and जो मार्जिन्स हैं वो बाईस से पच्चीस प्रतिशत के बीच में रखकर आगे बढ़ते रहेंगे।
हम्म। सर, आपसे समझना चाहेंगे, इस बार आपने जो मार्जिन के नंबर्स की बात की, रॉ मटेरियल कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा थी, उसका प्रेशर हम देख रहे थे कि बाकी कंपनियों में भी देखने को मिला, लेकिन उसके बावजूद आपने मार्जिन्स को स्टेबल रखा हुआ। क्वार्टर ऑन क्वार्टर लिहाज से भी बात करें तो वहाँ पर भी स्टेबल दिखाई दे रहा है, वाई ओ वाई बेसिस पर भी। आ, क्या कुछ फैक्टर्स थे जिसकी वजह से मार्जिन को सपोर्ट मिला और क्वार्टर टू के लिए क्या आउटलुक होगा आपका? क्या यहाँ से हम थोड़ा यहाँ और सुधार देखेंगे?
पहली बात तो जहाँ तक कि इनपुट कॉस्ट का सवाल है, हम उसको लगातार मॉनिटर करते रहते हैं और जहाँ पे हमारे को प्राइसिंग एक्शन की जरूरत होती है टू कवर फॉर मार्जिन, वो जरूर लेते हैं। जैसे पिछले छह महीनों में भी हमने जहाँ पे जरूरी था वहाँ पे कुछ प्राइस इंक्रीज लिए हैं, बट उसके और हमारी एक प्राइसिंग स्ट्रैटेजी है ताकि कस्टमर्स और कंज्यूमर्स को एक वैल्यू डिलीवर करते रहें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्राइस बिल्कुल ही अंधाधुंध प्राइस इंक्रीज लेने की बात है। तो we keep balancing that and input cost हम मॉनिटर करते रहते हैं। तो जो ब्रांड है कैस्ट्रॉल, एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रांड है इंडिया में, इन्वेस्टमेंट्स के आधार पर बनी है वो ब्रांड। तो हम जहाँ तक प्राइसिंग एक्शन है वो हम उसके उसको मेंटेन करने के लिए, अपने प्रीमियम्स मेंटेन करने के लिए मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट भी करते हैं। तो इस हिसाब से हम कॉस्ट और प्राइस को बैलेंस कर पाते हैं ताकि मार्जिन हम देखते रहें। जहाँ तक कि अगले छह महीनों का सवाल है, हमें अभी तो एनवायरनमेंट स्टेबल लग रहा है, बट जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट का कुछ पता नहीं है कि जो भी विश्व में इस टाइम पे चल रहा है, जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स हैं काफी, उसका क्या इम्पैक्ट आएगा वो तो अभी कहना मुश्किल है। परंतु अगर कुछ रॉ मटेरियल में मूवमेंट होता है या कुछ और होता है तो हम उसको मैनेज कर कर पाएंगे।
यहाँ पर बहुत ज़्यादा उत्साह है डेटा सेंटर अपॉर्चुनिटीज़ को लेकर और आपके कुछ पीयर्स ने भी यहाँ पर कहा है कि डेटा सेंटर रिलेटेड फ्लूइड्स की अगर हम बात करें तो वो लगभग 20 परसेंट प्लस सीएजीआर को लॉक करने की क्षमता लगभग तीन से चार साल में अब है। आपको ये कितना मुमकिन लग रहा है और आपके मुताबिक अपॉर्चुनिटीज़?
सो, पहली बात तो कैस्ट्रॉल ने globally data center thermal management एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर कहा है कि ये अपॉर्चुनिटी है और एज अ कंपनी हमने पाँच पाँच सौ करोड़ के का निवेश भी किया हमारे ग्लोबल are and D centres में यूनाइटेड किंगडम में, जो castrol India को भी एक्सेसिबल है। तो हम इस पे काफी are and D के हिसाब से काम कर रहे हैं। ये अपॉर्चुनिटी दिखती है क्योंकि आज की तारीख में जो ग्लोबल एनर्जी कंजम्पशन है, करीबन उसका दो percent energy consumption data centers में रहता है और ये बढ़ेगी अभी, because जैसे जैसे प्रोसेसिंग पावर ज्यादा चाहिए चिप्स को, तो ये एक डेफिनेटली एक अपॉर्चुनिटी है।
कैस्ट्रॉल ग्लोबली इसमें इन्वेस्ट कर रही है। हम कुछ कस्टमर्स के साथ काम भी कर रहे हैं। हमारे पास थर्मल मैनेजमेंट के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, ठीक है? और जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा तो हमें काफी कॉन्फिडेंस है कि इस पे एक आगे एक बड़ी अपॉर्चुनिटी सामने आएगी।
हम्म सर, पिछले तिमाही आपने इंडिकेट किया था कि आप ग्रामीण क्षेत्रों में, रूरल एरियाज में फोकस अपना बढ़ाएँगे। अभी अगर रूरल साइड से डिमांड की बात करें तो क्या वॉल्यूम्स पिकअप होते हुए आपको नजर आ रहे हैं? और एक और सवाल मेरा आखिरी होगा, आने वाले समय में क्या कोई प्राइस हाइक भी लेने की योजना है आपकी?
तो पहले तो मैं रूरल की अपॉर्चुनिटी की बात करूँगा। डेफिनेटली हम रूरल एक बड़ी अपॉर्चुनिटी एरिया देखते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा है कि करीबन 50% टू व्हीलर आज की तारीख में रूरल इंडिया में बिकते हैं, ठीक है? और पहले छह महीने में हमने 2,000 दुकानों में और अपने प्रोडक्ट्स की उपलब्धि कराई है और अभी रूरल में हमारा कवरेज करीबन 35,000 आउटलेट्स पर कैस्ट्रॉल के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं और एक रूरल कंज्यूमर को भी भरोसे वाला सही कैस्ट्रॉल का प्रोडक्ट अवेलेबल है। तो एक ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है और हम इस पे फोकस करते रहेंगे। अगर मैं पूरा अपने भारत को लेता हूँ तो आज की तारीख में कैस्ट्रॉल करीबन 135,000 दुकानों में उपलब्ध है। वो वर्कशॉप भी हैं, वो रिटेल आउटलेट भी हैं, वो होलसेलर भी हैं और हम स्केल के हिसाब से, डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से सबसे बड़ी कंपनी है। तो आपने जैसे कहा कि रूरल अपॉर्चुनिटी है और जैसे जैसे रूरल प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी और व्हीकल ओनरशिप बढ़ेगी तो ये अपॉर्चुनिटी को हम टैप करते रहेंगे। तो एक फोकस एरिया बना रहेगा। दूसरा, जैसे मैंने कहा था, ब्रांड इन्वेस्टमेंट्स हमारी और प्रोडक्ट इनोवेशन, नए नए प्रोडक्ट लेके आना अलग अलग सेगमेंट्स के लिए, अलग अलग कंज्यूमर सेगमेंट्स और ग्राहकों के लिए, वो भी एक फोकस एरिया है। आपका आखिरी सवाल था कि प्राइसिंग, आई थिंक प्राइसिंग मैं आगे फ्यूचर को लेके कुछ कहना नहीं चाहूँगा। We have a pricing strategy जिसके बेसिस पर हम काम करते हैं और जैसे कि पहले कहा कि अगर जरूरत है तो डेफिनेटली मार्जिन्स को करने के लिए अगर कोई प्राइसिंग एक्शन लेना पड़ेगा, बट वो सारा एनवायरनमेंट पे डिपेंड करता है कि एनवायरनमेंट और इनपुट कॉस्ट किस तरह से मूव करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल संदीप जी, और जिस तरीके से आप इनोवेशन कर रहे हैं, ब्रांड विजिबिलिटी के लिए भी काम करते हैं, वो दिखता भी है। कैस्ट्रॉल ब्रांड रिकॉल के लिहाज से भी हम बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्रांड भी है। तो उम्मीद करते हैं आपके जो प्लान्स हैं, जो योजनाएं हैं, वो आने वाले समय में और बेहतर तरीके से कंपनी की ग्रोथ में मदद करें और आने वाले तिमाही के लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
धन्यवाद, धन्यवाद।
तो चलिए, ये थे संदीप सांगवान। संदीप सर हमारे साथ जुड़े थे नतीजों पर बात करने के लिए।
कंपनी के नतीजे ठीक ठाक थे, लेकिन आगे के लिए आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहा है। इस वजह से हम देख रहे हैं निचले स्तरों से थोड़ी रिकवरी भी आ रही है स्टॉक में, Castrol India के स्टॉक में। कल के दिन तो हमने देखा था एक क्रूड का भी इम्पैक्ट है, जब कच्चे तेल के दाम में थोड़ी गिरावट आती है तो ल्यूब्रिकेंट कंपनी Castrol India जैसी कंपनियों को यहाँ पर फायदा भी होता है। इस वजह से मार्जिन को लेकर भी कंपनी काफ़ी पॉजिटिव साउंड कर रही थी। गौरांग जी आपके पास आएंगे, Castrol India पर सलाह दीजिए, कंपनी कैसी लग रही है आपको, मौजूदा स्तर पर क्या निवेश करने की सलाह देंगे?
धन्यवाद पूजा आपका, सभी को प्रणाम और शुभ प्रभात हमारे तरफ से। तो मैनेजमेंट की बातचीत हम भी सुन रहे थे अभी जब आप चर्चा कर रहे थे कारोबार को लेकर के, और बहुत ही स्पष्ट रूप से रणनीति इन्होंने फिर से उतारी है जमीनी पर। ब्रांड एम्बेसडर्स को रोप इन किया है अपने एडवर्टाइजमेंट्स को लेकर के, और नए प्रोडक्ट्स इन्होंने हाई एंड कैटेगरीज में भी लॉन्च किए हैं। तो हमारी बुनियादी तर्क के आधार पर राय है Castrol India पर, अगर निवेश है तो बने रहें और अगर नहीं है तो मेरे ख्याल से गिरावट पर आप निवेश कर सकते हैं। मैं चाहूंगा कि इनकी इस क्षेत्र में जो प्रतिस्पर्धा बढ़ी है और जो मार्केट शेयर उन्होंने अपने कॉम्पिटिटर्स को गंवाया है, वो फिर से थोड़ा बहुत हासिल करें। ऑटोमोटिव पेंट्स में तो मांग है ही, लेकिन माफ कीजिएगा, ऑटोमोटिव लुब्रिकेंट्स में तो मांग है ही, लेकिन इंडस्ट्रियल लुब्रिकेंट्स में भी काफी अच्छी मांग है इनके प्रोडक्ट्स।
दर्शकों से जुड़ना शुरू कर रहे हैं उससे पहले झटपट हम हमारे खास सेगमेंट ऑप्शन के चैंपियंस की ओर रुख कर लेते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं ये सिक्योरिटीज के Amit Trivedi. Amit, hi, good morning. बताइए आपकी क्या पिक है इस सेगमेंट में आज?
जी गुड मॉर्निंग। देखिए ऑप्शन के लिए डाबर पे ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि अगर देखिए इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो मई महीने से ग्रेजुअल अप ट्रेंडिंग स्टॉक ये रहा है और रिसेंटली हल्का सा करेक्शन आया था, लेकिन उसके जो 620 के जो सपोर्ट है उसने कंसिस्टेंटली होल्ड किया और अभी आने वाले समय में मुझे लग रहा है कि 680 तक भी जा सकता है। तो डाबर का 650 का कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हैं फोर्टीन रुपीज के आसपास। चार, दस का ही, नौ का ही स्टॉप लॉस रखना चाहिए और ऊपर में जो टारगेट में देख रहा हूँ 24 से लेके 25 तक के देख।
ये अमित यहाँ पर डाबर की छः सौ पचास की कॉल खरीदने की सलाह दे रहे हैं चौदह पर और लक्ष्य चौबीस का स्टॉप लॉस लगाना होगा लेकिन आपको चार रुपए का। बहुत बहुत धन्यवाद अमित। और एक रिस्क डिस्क्लोजर भी दर्शकों को दे देते हैं क्योंकि एफ एन ओ ट्रेडिंग में जोखिम काफ़ी होता है, लिहाजा आपको काफ़ी सतर्कता बरतनी होगी और अपने आर्थिक सलाहकार से सलाह मशवरा करके और तमाम जोखिम को ध्यान में रखकर ही आपको इस ट्रेडिंग में आगे बढ़ना चाहिए। ऑलराइट, तो अब स्टॉक में फाइनली हम जुड़ते हैं हमारे दर्शकों के साथ और पहले दर्शक जो कि मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ भी गए हैं वो हैं अजय शाह। गुड मॉर्निंग अजय, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैडम गुड मॉर्निंग, मैं बड़ौदा से बोल रहा हूँ।
बड़ौदा से। सर बताइएगा किस स्टॉक में खरीदारी कर रखी है, किस भाव पर, क्या नजरिया होगा आपका?
मैडम मैंने एक तो लिया है अदानी पोर्ट लिया है।
ओके।
पैंतीस शेयर बारह सौ के भाव में।
ठीक है, Adani Ports आपने 1200 के भाव पे लिया है 35, और इसके अलावा भी और कोई स्टॉक है आपका?
और दूसरा हाँ, दूसरा है मेरे पास Jio Financial है,
ठीक है,
वो लिया है एक सौ तीस शेयर तीन सौ चालीस के भाव में।
ठीक है, चलिए।
और तीसरा शेयर भी है मैडम,
ओके, कौन सा?
और ये स्टार लाइफ इंश्योरेंस,
ओके,
वो है मैंने नौ सौ के भाव में आईपीओ के भाव में लिया हुआ है सिक्सटी फोर।
ओके, चलिए ठीक है। आ, आपका कितना रुकने का मन है?
मैडम छः से आठ महीना।
छः से आठ महीना ही रुक पाएँगे। अक्षय, आप ही के पास मैं आऊँगी तीनों क्वेरीज को लेके। तो Jio finance 340, Adani ports 1200। आप शायद म्यूट पर हैं।
का शायद क्या जी, आ, तो Adani Ports पहला स्टॉक है, तो उनका नजरिया मेरे हिसाब से अजय जी का छह महीने का होल्डिंग का है और प्राइस स्ट्रक्चर तो बहुत ही स्ट्रांग है।
जी
एक हल्का सा रेजिस्टेंस 1600 के स्तर पे है जो मैं बिलीव कर रहा हूँ कि अगले एक डेढ़ महीने के अंदर पार कर जाना चाहिए। सपोर्ट बेस 1440 का बिल्ड हो चुका है, तो आपका टारगेट एरिया करीबन में जो मैं अभी फिलहाल प्रोजेक्ट कर रहा हूँ 1670 का होगा, एक one six seven zero. One six seven zero के टारगेट के लिए आप बने रहे। एक स्टॉप लॉस अगर आप ये ट्रेड में बनाना चाहे तो 1440 का रहेगा। दूसरा शायद Jio Financial <clears throat> ये आपका होल्डिंग है, काफी बेहतरीन रेट में आपने ये स्टॉक खरीदा है जितना मैं देख रहा हूँ। स्टॉक में जिस तरीके का गए कुछ दिन में मोमेंटम है, फिजल आउट हो रहा है, थोड़ी सी थोड़े से दबाव में चल रहा है स्टॉक और 328 के आसपास चल रहा है, पर 320 के आसपास बहुत ही स्ट्रांग एक प्राइस सपोर्ट जोन है और जिस तरीके का एक्शन है, मैं मुझे मैं मान के चल रहा हूं कि 320-25 के स्तर से वापस एक बार स्टॉक वापस उछलेगा, तो आप बने रहिए। स्टॉप लॉस के माध्यम से 300 का स्टॉप लॉस बनेगा एक रिस्क मैनेजमेंट के तौर पे, और रिकवरी में वापस आपको 370 तक Jio Financial दिख सकता है। तो 370 380 रफली ये छह महीने का टारगेट होगा Jio Financial में। अगर ये लेवल दिखे तो आपको बुक करना है, तो दोनों stocks में बने रहने की राय रखूंगा। तो होल्ड Jio Financial और Adani Ports.
चलिए, तो नज़रिया छः से आठ महीने का और दोनों में ही आपको फ़िलहाल रुकने की सलाह दी जा रही है हमारे आज के एक्सपर्ट के मुताबिक।